hello doston, आप लोग कैसे हैं? मैं technical dev आपके लिए न्यू वीडियो लेकर आया हूँ और आप देख रहे हैं ये हमारे पे डबल डोर का Whirlpool का फ्रिज है और इसके अंदर बहुत से ऐसे डाउट हैं जो मैं क्लियर करने जा रहा हूँ। सो गाइस, आप देखेंगे कि ये जो हमारा फर्स्ट फ्लोर होता है, इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि पानी जो है वो बिल्कुल ठंडा हो रहा है, मतलब थोड़ा बहुत हो रहा है, बर्फ़ नहीं जम रहा होता है, क्योंकि ये फ्रीजर होता है और ये बर्फ़ जमने के लिए होता है। और जो नीचे वाला पोर्शन है उसके अंदर ज़रा सा भी कूलिंग नहीं है, मतलब सामान वगैरह रखे हैं सब ख़राब हो जा रहा है। सो गाइस, सबसे पहले आपको ये जो पेच है इनको खोल लेना है। ऊपर वाला जो पोर्शन होता है, पेच खोलने के बाद आपको खींचना है हल्के हाथों से। अगर आप ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे तो ये टूट जाएगा, क्योंकि इसके अंदर जो बर्फ़ है वो बहुत घनी जमी हुई है और जिसके कारण ये खींच नहीं रहा है, क्योंकि जो वायर वगैरह होता है, फॉर्म वगैरह होता है, वो बर्फ़ में ढक जाता है, जिसके कारण हमें दम लगाना पड़ता है। और अगर ज़्यादा ज़बरदस्ती करेंगे तो ये टूट जाएगा, क्योंकि पंखे के वायर वगैरह होते हैं, पंखड़ी वगैरह होता है, मतलब बहुत सारे ऐसे चीज़ होते हैं जो वो टूट सकते हैं। सो गाइस, आपको ज़बरदस्ती नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक गर्म पानी लेना है पतीले में, और जब आपका पानी गर्म हो जाए खौलता हुआ, तो आपको ध्यान से बिल्कुल इन बर्फ़ पे पानी डालना है और इस बर्फ़ को पिघलाना है। जब तक ये बर्फ़ नहीं पिघलेगा तो ये ओपन नहीं होगा, क्योंकि यही एक सिचुएशन होता है, लोग समझ नहीं पाते हैं। टेक्नीशियन जो है कोई भी सामान चेंज कर देते हैं और प्रॉब्लम आता रहता है, क्योंकि दो टेक्नीशियन इसमें आए हैं, वो लोग इसके एग्जैक्ट जो प्रॉब्लम है वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे हैं। इसका बाई मेटल चेक कर दिया, चेंज कर दिया, थर्मोस्टेट चेंज कर दिया और उसके बाद टाइमर भी चेंज कर दिया, लेकिन इसकी जो प्रॉब्लम है वो अभी भी वैसे के वैसे है। सो मैं इसको ऐसे डाउट हैं जो मैं आपको क्लियर करने जा रहा हूँ। सो गाइस, जैसे ही ये बर्फ़ पिघल जाएगा, बर्फ़ पिघलने के बाद आपको क्या करना है, एक दो वायर लेना है, न्यूट्रल फेस वायर, जो प्लग से आपका जो डायरेक्ट इसके अंदर हीटर होता है आपको उसको चेक करना है, क्योंकि अगर हीटर जो नहीं चलेगा तो बर्फ़ नहीं पिघलेगा, क्योंकि जो हीटर लगाया जाता है वो बर्फ़ को मेल्ट करने के लिए लगाया जाता है, और जिसके कारण जो हीटर अगर ख़राब हो जाता है तो जो बर्फ़ है वो मेल्ट नहीं हो पाएगा। तो ये बहुत बड़ी समस्या है। और दूसरी बात तो मैं आपको ये बता दूं कि इसके अंदर जो हीटर लगा हुआ है वो हीटर बहुत ही कम फ्रिज में लगा होता है और Whirlpool वाले ज़्यादातर इसको लगाते हैं, क्योंकि Whirlpool वाले जो कंपनी होती है उनका काम होता है अच्छी सर्विस प्रोवाइड करना, और इसमें जो मटेरियल लगा है वो भी बहुत अच्छा लगा होता है। लेकिन प्रॉब्लम हमें ये हो रहा है कि इसे रिपेयर कैसे करें, क्योंकि रिपेयर करने में हमारे इसमें हालत ख़राब होने वाला है। सो गाइस, वीडियो पे बने रहें। जो गाइस नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे channel को लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें, क्योंकि आप लोग आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे channel पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे channel को लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें और बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है।
सो गाइस आप देख रहे हैं कि ये जो बर्फ़ है वो धीरे धीरे पिघल गया है और ये जो फ़ैन वाला जो जो इसके लॉक होते हैं, आपको इसको हल्का सा प्रेस करके जो आपका ये सेटअप है आपको खोल लेना है, जिसमें पंखड़ी लगा होता है। और आप देख रहे हैं कि इस टाइम हमारा ये पूरी तरह से खुल चुका है, बर्फ़ जो है वो मेल्ट हो गया है और वायर वगैरह ज़्यादा कुछ नुकसान नहीं हुआ है। सो गाइस आप देख रहे हैं कि इसके अंदर हीटर जो लगा हुआ है वो बहुत बड़ा हीटर लगा हुआ है, पूरी कॉयलों के बीच में फैल के लगा हुआ है। अब हम ये सोच रहे हैं कि इसको हम खोलें कैसे, अगर खोलना भी तो लगाना भी है, क्योंकि ये हीटर मार्केट में बहुत कम मिलता है। अगर कोई कस्टमर ये मेरी वीडियो देख रहा हो तो कोशिश करें कि ऐसा हीटर जिसमें बहुत लंबा हीटर लगा हो, कम से कम कम चार, तीन चार फुट का हीटर लगा हो, तो आप कंपनी से ही चेंज कराएँ। अगर किसी टेक्नीशियन से आप चेंज कराएँगे तो एक प्रोफेशनल टेक्नीशियन से चेंज कराएँ, क्योंकि ये कोई चेंज नहीं कर पाता है। और लोग क्या करते हैं, कुछ और चेंज कर लेते हैं और आपसे पैसे ले जाते हैं और आप परेशान रहते हैं। और आप देख रहे हैं कि सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हीटर चेक करना है आपको, हीटर खोलने से पहले। और देखिए कितनी लंबी लाइन है, ये देखो कितनी घूमी हुई है, ये देखो यहाँ तक हुआ, फिर ये पीछे से घुमा हुआ है, फिर इसका आउटपुट वहाँ जाके निकला हुआ है। कितना लंबा हीटर है, समझ भी नहीं आ रहा है। हम खुद सोच रहे हैं कि इसे खोलें कि ना खोलें, लेकिन हम खोलेंगे और देखेंगे। कोशिश तो करना है, क्योंकि अगर कोशिश नहीं करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि ये रिपेयर कैसे होता है। सो गाइस इसको खोलने के लिए पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अपने हाथों को सही से करें, क्योंकि ब्लेड से हाथ कटने के चांस बहुत ज़्यादा होता है। और इसके अंदर कोई पेच वगैरह नहीं होता है, बस ये खांचों में फिक्स होता है। और ये ध्यान दें कि आप जैसे जैसे निकालना है आपको वैसे वैसे लगाना भी है, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं, खोल तो लेते हैं लेकिन लगा नहीं पाते हैं। इसीलिए हमने ये वीडियो बनाए हैं। अगर आप कभी फंस जाए तो हमारी इस वीडियो को देखें कि हमने कैसे कैसे इसको लगा रहे हैं, निकाल रहे हैं और आपको इस किस प्रकार से लगाना है। और हीटर को पहले निकालने से पहले आपको चेक कर लेना है डायरेक्ट चला के, न्यूट्रल फेस इसमें देना है। अगर हीटर आपका गर्म हो गया तो सही है, अगर नहीं गर्म हुआ तो आपका हीटर ख़राब हो गया है। तो हमने इसको ऐसे ही चेक किया, हीटर जो है हमारा ख़राब निकला है, क्योंकि हीटर हमारा गर्म नहीं हो रहा है। बाई मेटल अपनी कमांड दे रहा है और जो हमारा टाइमर है वो भी अपनी कमांड दे रहा है, लेकिन जो प्रॉब्लम हमारा है वो हीटर से ही है। और हीटर लोग निकाल नहीं पाते हैं, इसलिए लोग हाथ खड़े कर देते हैं, क्योंकि हीटर निकालने में बहुत हालत ख़राब हो जाता है। और सो गाइस जैसे ही आप ये हीटर को निकालेंगे, हीटर निकालने के बाद अगर ये हीटर आपका ना लग पाए और अगर आप ये हीटर ना मिले तो आप एक हीटर आता है, मतलब Whirlpool का, वो भी आता है, थोड़ा महंगा होता है वो, लेकिन वो दो, दो तरह दो तरह से घुमा हुआ होता है। आप उसको लगा लें, आप उसका, उससे काम हो जाएगा आपका। एक होता है जिसे बोलते हैं जुगाड़ हिंदी में, आप उससे एक काम कर सकते हैं, क्योंकि ये जो हीटर होता है बहुत कम चांस होता है मिलता है। क्योंकि मैं इस वीडियो में हीटर को निकाल के बता तो रखा हूँ, लेकिन हीटर में लगा लगाया हुआ वीडियो अभी तक हमें हीटर मिला ही नहीं है, इसलिए हम हीटर इसको लगाए नहीं है। इसलिए सो गाइज़ मैं आपको अगर वो हीटर मिल जाता है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा आपको कि वो कैसे कैसे हमने उसे लगाया है। लेकिन इसके अंदर आप ये जान लें कि जो हमारा टाइमर वगैरह होता है, टाइमर हमारा कमांड देता है हीटर हीटर को आठ घंटा मतलब जब कंप्रेसर चलता है तो उसमें पंद्रह मिनट का जो रेस्ट लेता है कंप्रेसर, उस भी उस बीच में हमारा जो ये जो कंडेंसर होता है, इस कंडर्स कंडेंसर को सप्लाई मिलता है और कंडेंसर को जब सप्लाई मिलता है तो जितने भी बर्फ़ होता है वो मेल्ट हो जाता है। और मेल्ट होने के बाद फिर वो अपने कमांड बाई मेटल को देता है। बाई मेटल को देने के बाद फिर ये हमारा प्रोसेसिंग शुरू हो जाता है। और मैं ये आपको बता दूं कि जो बाई मेटल होता है, बाई मेटल थर्मोस्टेट होता है और टाइमर होता है, इनके अलग ही फंडा है। अगर इस फंडे को आप समझना चाहते हैं तो मैंने बहुत सी वीडियो बना रखा है, आप वहाँ पे जा सकते हैं, क्योंकि ये लोग बहुत चीज़ लोग समझ नहीं पाते, क्योंकि ये अलग ही चीज़ होता है, बायोमेटल कब चिपकता है कब नहीं चिपकता है। तो इस चीज़ की मैं वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। और जिसको ना समझ में आए तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मेरा नंबर है डिस्क्रिप्शन में, आप कॉल करेंगे तो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट करूँगा। तो आप देख रहे हैं कि हीटर लगा निकालने में हमें कितनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रहा है, लेकिन ये हीटर निकल नहीं रहा। अगर ज़्यादा आप तिरछा मिर्चा करेंगे तो ये जो लाइन वगैरह है गैस का वो ब्रेक हो जाएगा और आपका गैस निकल सकता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है, बिल्कुल हल्के हाथों से आपको हीटर को निकालना है। और आप देख रहे हैं कितना लंबा हीटर घूम आगे का तो हमने निकाल दिया है, लेकिन ये जो पीछे का सिस्टम है, पीछे से आपको दो लाइन हमारा पीछे से घूम रखा है, क्योंकि ये हीटर की इतनी लंबी लाइन लगाने का एक ही फंडा है, क्योंकि हीटर जितना कॉयलों के बीच में घूमा होगा और जो कॉयल है जब सप्लाई इस पे आएगा तो बहुत जल्दी बर्फ़ मेल्ट होगा और फिर दोबारा ये दोबारा से शुरू होगा। क्योंकि आ, मैं आपको एक चीज़ और क्लियर करना चाहूँगा, जैसे ही मतलब इस पर बर्फ़ जम जाता है तो जो बर्फ़ होता है, अगर आप मैं आपको एक बर्फ़ दूँ और बर्फ़ में पीछे से आपको फूंक मारूँ तो आगे हवा नहीं आएगा, क्योंकि वो दीवार बन जाता है। दीवार बन जाता है मतलब जैसे बर्फ़ होता है वो इंसुलेशन का काम करता है, मतलब कि कूलिंग तो आपके पीछे है, आगे बर्फ़ जम जाता है, बर्फ़ जम जाता है तो उसकी जो कूलिंग है वो पी अंदर नहीं आ पाता है, और जो ऊपर वाला जो कूलिंग है वही कूलिंग जो है वो नीचे जाता है। बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार हमारा तो ऊपर बर्फ़ जम रहा है, नीचे नहीं जम रहा है। अगर आपका ऊपर बर्फ़ जम रहा है, बर्फ़ जैसे बॉटल वगैरह आप रखते हैं उसमें बर्फ़ जम रहा है, तो नीचे एक सौ एक परसेंट है वो ठंडा करेगा। और आप देख रहे हैं कि ये जो हीटर हमने निकाल दिया है, हीटर निकालने में हमारी हालत ज़्यादा ख़राब हुई। कितना बड़ा हीटर लगा रखा है कंपनी वालों ने यार, दिमाग ख़राब कर दिया निकाल निकाल के, और पता नहीं कैसे कैसे लगाते हैं। लेकिन हम ढूंढेंगे मार्केट में, अगर मिल गया तो मैं वीडियो बनाऊंगा उसका। सो गाइस, आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें, और नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं।